नमस्कार, देश के सभी नागरिकों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिन खास है, ऐतिहासिक है, लेकिन इसी वर्ष की 21 जनवरी भी उतनी ही खास थी और उतनी ही ऐतिहासिक भी, और उसकी वजह थी नेशनल वॉर मेमोरियल यानी राष्ट्रीय युद्ध स्मारक। क्यों कह रहे हैं हम ऐसा, यह जानने के लिए देखें VKB NEWS की खास पेशकश गणतंत्र दिवस के अवसर पर। अगर हम आपसे पूछें कि नेताओं की याद में आपने कितने पुतले और कितने स्मारक देखे हैं, तो आप कई नाम गिना देंगे। मगर यदि आपसे पूछा जाए कि आपने कभी उन अमर जवानों का स्मारक देखा है जिन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान देश को दिया और शहीद हो गए, इस पर नहीं मिलेगा आपका जवाब, क्योंकि इस देश की यह भी एक बड़ी विडंबना है साहब कि इस देश में नेताओं के नाम के तो बड़े-बड़े एयरपोर्ट, पुतले और स्मारक बने, पर हमारे अमर जवानों का एक भी स्मारक नहीं बना था जहां हम हमारे जवानों को सच्ची श्रद्धांजलि दे सके।
आपको बता दें कि हर देश में जवानों को समर्पित स्मारक होता ही है, पर हमारे देश भारत में नेताओं के नाम पर बड़े-बड़े एयरपोर्ट, भव्य स्मारक एवं पुतले तो है, पर इस देश की एक बड़ी विडंबना यह भी रही है कि आज़ादी के तिरसठ साल तक इस देश में जवानों के लिए कोई भी स्मारक नहीं बना है, जहां जाकर भारत मां के अमर जवानों के लिए हम उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित कर सके। मगर वह दिन भी आ ही गया जब मां भारती के जवानों का भव्य स्मारक देश की राजधानी दिल्ली में आखिर बनकर तैयार हो ही गया। वह है राष्ट्रीय युद्ध स्मारक यानी नेशनल वॉर मेमोरियल।
भारत की मौजूदा मोदी सरकार ने बनाया हुआ यह नेशनल वॉर मेमोरियल कितना खास है, देखिए।
राष्ट्रीय युद्ध स्मारक दिल्ली के बीचों बीच इंडिया गेट के सामने बना हुआ है। 40 एकड़ में फैले इस गोलाकार स्मारक के चार चक्र है: रक्षा चक्र, त्याग चक्र, वीरता चक्र और अमर चक्र। पेड़ों से बना रक्षा चक्र जो यह दिखाता है कि पेड़ों की भांति कैसे हमारे जवान देश की सुरक्षा के लिए खड़े रहते हैं। उसके बाद आता है त्याग चक्र, जो पत्थरों से तराशी गई पंक्तियों का है और हर पत्थर या यूं कहे ईंट जिस पर आज़ादी के बाद शहीद हुए सारे 25,942 भारतीय सैनिकों के नाम पत्थरों पर लिखे हुए हैं, जिनमें 1947-48 का जम्मू कश्मीर युद्ध के 1104 सैनिक, उन्नीस सौ बासठ भारत चीन युद्ध के 3250 सैनिक, 1965 भारत पाकिस्तान युद्ध के 3264 सैनिक, 1971 बांग्लादेश लिबरेशन वार के 3843 सैनिक, उन्नीस सौ सत्तासी श्रीलंका में शहीद हुए शांति सेना के एक जवान, उन्नीस सौ निन्यानवे कारगिल युद्ध के 522 जवान, उन्नीस सौ चौरासी ऑपरेशन मेघदूत और सियाचिन के 950 जवान और आतंकवाद से लड़ने में शहीद हुए 4800 जवानों का नाम अंकित है। फिर आता है वीरता चक्र, जिस पर लेफ्टिनेंट जनरल वीके सक्सेना कहते हैं कि जवान और वीरता तो एक ही है, जवानों के रग रग में वीरता होती है। अंत में सबसे मध्य में आता है अमर चक्र। अमर चक्र की लौ शहीद सैनिकों की अमरता का प्रतीक है। यही अमर जवान ज्योति का भी विलय किया गया। यह वही अमर जवान ज्योति है जो हर भारतीय जवान की शाश्वत अमरता का प्रतीक है। इंडिया गेट में स्थित अमर जवान ज्योति की लौ ना बुझी ना ही कमजोर हुई, बल्कि उस ज्योति को पूरे सम्मान के साथ राष्ट्रीय युद्ध स्मारक के ज्योति के साथ मिला दिया गया।
हमारे जवानों का योगदान शब्दों में व्यक्त करना असंभव है, लेकिन इस भव्य राष्ट्रीय स्मारक में यह भाव कुछ इस गहराई से उतारा गया है कि यहाँ भेंट देने वाले नागरिकों में देशभक्ति का संचार हो सके।
राष्ट्रीय युद्ध स्मारक इंडिया गेट के सामने सी हेक्सागन में बना हुआ है। राष्ट्रीय युद्ध स्मारक 40 एकड़ में फैला है। स्मारक बनाने पर 176 करोड़ रुपए खर्च हुए। इसकी डिजाइन का चयन अंतर्राष्ट्रीय वास्तुकला प्रतियोगिता से लिया गया है। आज़ादी के बाद के 25,942 भारतीय सैनिकों के नाम पत्थरों पर लिखे हैं। यहाँ जाने के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा। इतना ही नहीं, यहाँ राष्ट्रभक्ति पर कार्यक्रम का आनंद भी मिल सकेगा।
तो देश के जवानों और राष्ट्रीय युद्ध स्मारक को शत शत नमन। VKBNews की गणतंत्र दिवस की खास पेशकश में आज इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाजत, मगर खबरों का सिलसिला VKBNews पर लगातार रहेगा जारी।